SANSKRIT रिवीजन पाठ नंबर तीन और चार, पेज नंबर एट है। देखिए प्रश्न है, अंतिम स्वर के अनुसार शब्द को छांटो। ये अकारांत, आकारांत, उकारांत, ऋकारांत मैंने आपको पहले भी समझाए हैं। अ जिसके अंत में अ आता है वो अकारांत हुआ। जैसे देखिए न य न अ, अ का साउंड आ रहा है एंड में, तो ये अकारांत हो गया। ऐसे न र अ, अ का साउंड आया तो ये अकारांत हो गया। और जिसके एंड में आ का साउंड आएगा वो आकारांत हो जाएगा। जैसे देखिए सीता, आ, आ का साउंड आया तो ये आकारांत हो गया। प्रभा, आ, आ का साउंड आया तो ये आ, आकारांत हो गया। ऐसे इधर देखिए रेणु, उ, उकारांत हुआ। साधु, उ, उकारांत। एंड में जिसका साउंड आता है ना, जो स्वर उसके एंड में आता है वही उसका अंत उकारांत ऋकारांत हो जाता है। जैसे ऋकारांत है पितृ, त्र, भ्रातृ, त्र, तो ऋकारांत आ गया। ऐसे ही प्रश्न आपके इम्तिहान में आ सकता है कि जैसे जो आपका यूनिट होगा अभी कि मैं ऐसे दे सकती हूँ कि मैं कुछ शब्द दूंगी और उसमें से मैं आपको कहूंगी अकारांत छांटो या आकारांत छांटो या ईकारांत छांटो। तो आपको मैंने समझा रखा कि कौन अकारांत होगा कौन आ, बहुत ही सरल है, बहुत ही सरल है, आप इसको कर सकते हैं। उसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न है, सही शब्द को पहचानो। ठीक है, हमको सही शब्द पहचानना है और उन्होंने हमको कहा अकारांत। अकारांत का सही शब्द हमको इसमें जिसके अंत में, ये आपको पता चल गया है कि जिसके अंत में अ आता है वो अकारांत है। देखिए यहाँ पर मन, मनस है, मनस, मनस के पीछे अ नहीं आ रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हलंत है। हलंत है तो ये क्या हो गया, व्यंजनांत है, क्योंकि इसके अंत में व्यंजन है। हलंत हो गया ना तो आधा स हो गया, तो इसके अंत में व्यंजन है, ये व्यंजनांत हो गया। और इधर देखिए रमा आ, आ का साउंड आ रहा है, लेकिन हमारा प्रश्न कहता है कि अकारांत बताओ, तो ऑब्वियसली अकारांत क्या हो गया, ज्ञान अ, अकारांत हो जाएगा। ऐसे ही ऋकारांत में देखिए वृक्ष पितृ गिरि, वृक्ष, वृक्ष में व में री की मात्रा है और हमको अंत वाले शब्द में बताना है। पितृ, त्र में री की मात्रा है तो पितृ होगा, और गिरी में तो इकारांत है गिरी। ऐसे ही आकारांत, यहाँ पे आकारांत लता हो जाएगा। देखो ये अकारांत है, ये इकारांत है, तो लता आकारांत है, उत्तर होगा आकारांत। ईकारांत, बड़ी ई जिसका अंत में होगी, देखिए मही, हमें बड़ी की मात्रा है तो ये ईकारांत हो जाएगा। ऐसे ही इकारांत मति, छोटी की मात्रा। व्यंजनांत मैंने आपको समझाया था भी, देखिए मनस, मनस हमारा व्यंजनांत होगा। नयन के, नयन जो है हमारा अकारांत है और नगर भी हमारा अकारांत है, लेकिन मनस हमारा व्यंजनांत है, अंत में आधा स है, हलंत लगा है।
अगला प्रश्न है असंबद्ध, ठीक है? ऑड वन को हमको इसमें ढूंढना है, जो ऑड वन है। देखिए ये इसमें त्र है, इसमें भी त्र है, इसमें री की मात्रा है, तो ये जो है इन दोनों से अलग है। ऐसे ही प्रश्न आपको इम्तिहानों में भी आएगा। ऐसे देखिए तद, तनु, एतद, ये ये व्यंजनांत है, एतद भी व्यंजनांत है, लेकिन तनु उकारांत है, तनु अलग है। ये दोनों एक ही हैं, दोनों व्यंजनांत हैं, तनु उकारांत है, तो तनु इसका उत्तर होगा। ऐसे मुनि, मनस, निधि, छोटी छोटी, इकारांत इकारांत, ये व्यंजनांत, मनस जो है व्यंजनांत है। विष्णु, ऋतु, वधु, विष्णु में छोटा उ है, ऋतु में छोटा उ है, वधु में बड़ा उ है, तो ये इसका उत्तर हो जाएगा। अब हमारे पास अगला प्रश्न है, हमको अकारांत जो है वो तीन शब्द अकारांत लिखने हैं, तीन शब्द इकारांत लिखने हैं, तीन शब्द ईकारांत लिखने हैं, तीन शब्द व्यंजनांत लिखने हैं। अब अकारांत तो मैंने आपको समझा दिया, इकारांत भी समझा दिया, जिसके अंत में ई आता है, जिसके अंत में बड़ी ई आ रहा है वो ईकारांत हो जाएगा, और जिसके अंत में आधा स, आधा शब्द, नॉट स, आधा शब्द आता है वो व्यंजनांत हो जाएगा। फिर उसके बाद फिर वही है कि भिन्न संयुक्त व्यंजन वाले शब्द को पहचान, जो अलग हैं भिन्न संयुक्त से जो है, ठीक है। नक्र चक्र, देखिए इसमें जो है ये दोनों में पदेन्द्र है, लेकिन तर्क में रेफ है, तो ये इस, ये जो हमारा उत्तर हो जाएगा। प्रभाव, दर्प, प्रसन्न प्रकार, तीनों में पदेन्द्र है, दर्प में रेफ र है। जब शब्द के ऊपर र लगता है उसको रेफ र कहते हैं, जब शब्द के नीचे, शब्द के नीचे र लगता है उसको पदेन्द्र कहते हैं। कक्षा एक में, क्लास वन में भी मैंने आपको ये समझाया है और मैं बार बार इसको समझाती आ रही हूँ आपको रेफ र और पदेन्द्र के बारे में। वर्तन, कीर्तन, अत्र, नर्तन, तीनों में रेफ र है, अत्र में त्र है। भ्रम, दर्भ, भ्रमर, भ्राता, तीनों में पदेन्द्र है, दर्भ में रेफ र है, तो ये उसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये नक्त, शक्त, रिक्त, उत्क, तीनों में क्या है, मिडिल में आधा क, आधा क, आधा क है, लेकिन इसके अंत में आधा त है, तो ये इन तीनों से अलग है, तो ये इसका उत्तर हो जाएगा। पेज नंबर दस, देखिए शब्द अर्थ, शब्द अर्थ अब आपके इस वाले जो हमारी यूनिट टेस्ट होगा उसमें आपको शब्द अर्थ भी आएंगे, तो शब्द अर्थ आपको याद करने होंगे अपनी बुक से, पेज नंबर टेन से। कुछ कुछ शब्द तो बहुत ही सरल हैं, जैसे हमको विसर्ग हटा देना है तो उसका उत्तर आ जा रहा है, जैसे सूर्य सूर्य, शिक्षक शिक्षक, हंस हंस, सिंह सिंह, गजह, गजह का अर्थ होता है हाथी, ठीक है, गजह का अर्थ हाथी, वृक्ष का अर्थ पेड़, पर्वत पर्वत सिर्फ विसर्ग हटा देना है, आकाश आसमान, छात्र विद्यार्थी, काकः कौवा, ये इसका अलग है, अश्वः घोड़ा, वानरः बंदर, समुद्र समुद्र। कुछ कुछ शब्द मैंने आपको पहले भी बताया कि देखिए सिर्फ हम विसर्ग हटा दे रहे हैं तो उसका अर्थ बन जा रहा है। अब हम इसके पहले ये पुल्लिंग थे, अब हैं ये स्त्रीलिंग। बालिका लड़की, शिक्षिका शिक्षिका, अध्यापिका अध्यापिका, ग्रीवा गर्दन, लता लता, लता का मतलब लता या क्रीपर, बेल जो होती है। अजा बकरी, छात्रा छात्रा, महिला स्त्री, पाचिका खाना बनाने वाली, मूषिका चूहिया, शाखा डाली, तुला तराजू। पेज नंबर ग्यारह में नपुंसकलिंग है। नेत्रम आंख, जलम पानी, फलम फल, मोदकम लड्डू, मुखम मुंह, गीतम गीत गाना, क्षेत्रम खेत, छत्रम छाता, पुष्पम फूल, कमलम कमल, पत्रम पत्ता, चित्रम तस्वीर, भवनम भवन, आम्रम आम। शब्द अर्थ आपको याद करने हैं, फिर मैं बता रही हूँ शब्द अर्थ आपके यूनिट टेस्ट में जरूर आएंगे। उसके बाद देखिए हम आते हैं पेज नंबर ग्यारह में, लास्ट प्रश्न में हम आते हैं। शब्दों को छांटकर हमको यहाँ पर शब्द दिए हैं, इनको हमको अकारांत पुल्लिंग, आकारांत स्त्रीलिंग, अकारांत नपुंसकलिंग में ढूंढना है। तो पहले तो हमको पुल्लिंग में देखिए, पुल्लिंग शिक्षकः, अ, अ का साउंड आ रहा है तो ऑब्वियसली वो अकारांत होगा, शिक्षक नरः। अब हमको आकारांत ढूंढना है, आपको मालूम है आकारांत जिसके अंत में आ आता है वो आकारांत हो जाता है, शाखा, तुला, बालिका। और नपुंसकलिंग है, देखिए अकारांत नपुंसकलिंग है, आम्रम, पत्रम, जलम। पेज नंबर बारह, इससे पहले भी दूसरे पार्ट में भी हमने, पहले वाले पार्ट में भी हमने बताया था, बिल्कुल हमको क्या है सही उत्तर को ढूंढना है। देखिए आम्रम और पत्रम ये दोनों जो है नपुंसक अकारांत हैं, लेकिन सिंह जो है ये अकारांत पुल्लिंग अकारांत है। देखिए अकारांत पुल्लिंग भी लिखा, हमको उन्होंने बताया भी कि हमको क्या ढूंढना, अकारांत पुल्लिंग ढूंढना है। तो देखिए अभी हमने पढ़ा था पत्रम आम्रम जो होते हैं वो नपुंसक लिंग अकारांत हैं और सिंह अकारांत पुल्लिंग है। उसके बाद है आकारांत स्त्रीलिंग, ज्ञानम हमारा जो होगा नपुंसकलिंग हो जाएगा, वृक्ष हमारा अकारांत हो जाएगा, पुल्लिंग अकारांत हो जाएगा, वीणा स्त्रीलिंग हुआ। अकारांत नपुंसकलिंग, सूर्य जो है वो अकारांत है पुल्लिंग, नगरम जो होगा हमारा नपुंसकलिंग होगा अकारांत, अश्वः और सूर्य बराबर जो होंगे अकारांत पुल्लिंग है। फिर असंबद्ध ऑड वन को ढूंढना है, देखिए चित्रम, पत्रम, सॉरी फलम और वृक्ष, उत्तर होगा वृक्ष। सभा शिक्षक गंगा आकारांत है, गंगा भी आकारांत है, लेकिन शिक्षक जो है वो अकारांत है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा।
पर्वतः नरः ज्ञानम। पर्वतः और नरः पुल्लिंग अकारांत हैं, जबकि ज्ञान जो है वो हमारा वह है न, क्या बोलते हैं, नपुंसकलिंग अकारांत है। तो ज्ञानम हमारा उत्तर हो जाएगा। वैसे भी ये दो एक से हैं और ये अलग है, हमको ऑड वन को ढूंढना है ना। अब जो हमारा अगला प्रश्न है ये है, हमको इन्होंने गलत शब्द लिखे हैं जिसको हमको सही करना है। पहला शब्द हमारा उन्होंने सूर्य लिखा है, दूसरा शब्द हमारा बनेगा आकाशः, फिर बनेगा गंगा, फिर बनेगा नेत्रम, फिर बनेगा काकः, फिर बनेगा मोदकम, फिर ग्रीवा, पुष्पम, मूषिका, महिला। Thank you.